बॉन्सून सत्र की कारिवाई के पहले दिन विपक्ष ने सदन से वोक आउट कर दिया। बॉन्सून सत्र का पहले दिन है और पहले दिन ही हमने जो प्रदेश में बिगरती कानून व्यवस्ता पर नियम सताशट के अंतरगत स्थजन परस्ताव के लिए आध्यक्ष मोद्य से आग्रय किया था। और जिस प्रकार से आप सब देख रहे हैं कि पिछले कल ही एक गटना बद्दी में होती है और 14-15 लोग तीन लड़कों की फिटाई करते हैं, डंडे से फिटाई करते हैं, उनमें से एक की मौके पर वहाँ पर मौत हो जाती है, एक PGI में एड़मिट है, एक पंचकुला के ह और दोनु गंभीर हैं, और ये गटना एक गटना नहीं, इस प्रकार की गटनाओं का क्रम बहुत लंबा चोड़ा हो गया पिछले पौने दो साल के कारेकाल में, और इससे पहले हाली ही में आप देख रहे होंगे कि बिलासपूर में गटना गटित होती है कि वहाँ पर सेक्स में, पंजाब से हायर किये हुए गुंडे लाए गए और उन्होंने फाइरिंग की, और फाइरिंग से एक नौजवान वहाँ पर गाहिल होता है, और इस बात को लेकर के भी ये जरूरी है कि जो बहां से गुंडे लाने वाले लोग थे, उन्हें से एक पूरव विध रहाएक का बेटा है, और जिस परकार से और भी बहुत सारे नेकों गटना है हिमाचल परदेश में, यहां पुलिस चौकी के अंदर, पुलिस ठाने के अंदर, लोग घुश करके वहां पर अफरा तफरी कर रहे हैं, मार पीट कर रहे हैं, माल रोड के हमारे पुलिस के कंट हो जाती है, अनेकों करम इस परकार के हैं, जिसके कारण हिमाचल परदेश में कानुन व्योस्ता डाम की कोई चीज नहीं रहे गए, और हिमाचल परदेश में पूरी सरकार ने पुलिस को किसी और कामें लगाते रखा है, भारती जंता पार्टी के विपक्ष के विधायकों को परतारित करना, उनके फोन की रिकॉर्डिंग करना, और इसके अलावा हमारे चूने वोई विधायकों को चार-चार घंटे पूलिस स्टेशन पर बिठा करके उनको परतारित करने के लिए इसकाम में लगाते रखा हुआ है, और कुछ लोगों को इतनी सुरक्षा दे आगे पाइलेट चलती है, पिछे एसकॉर्ट चलती है, पुलिस ऐसे काम में लगाके रखी है, शिमला में पुलिस हैड़कॉर्टर में 25 के करीब अधिकारी हैं, जिनको कोई काम नहीं है, लीव रिजर्ब की वहां पर उनकी वहां पर पोस्टिंग दे रखी है, जहां एक कुर्शी बैठने के लिए उनके पास नहीं है, ना कोई काम है, अखिरकार यह हो कह रहा है, अब जिस प्रकार से मानिये मुख्य मंत्री और संस्थिकारे मंत्री जी ने जवाब दे करके, इस सारी चर्चा को डाइवर्ट करने की कोशिश की, मेरा यह मानना है कि ना मुख्य पैडलर्ज हैं, ड्रग के जो माफिया है, यह उसे जुड़ा हुआ मामला है, जुड़ा हुआ जिस समर्जी से हो, लेकिन कारवाई तो कानून के मताबिक होनी चाहिए, अभी तक जो जानकारी मिली है, बद्दी वाले मामले में तीन लोगों को गिर्फतार किया गया, वो पिटाई करते हैं, डांक से सिर पे मार रहे हैं और चॉक पे हो, सब के सामने मार रहे हैं, वो लोगों है, वो भी ड्रग माफिया हैं, लेकिन सरक्शन उनको प्राप्ट है, इस कारण से अभी तक उनकी गिर्फतारी नहीं उपाई हुए, उन में से चुना जा रहा है कि किस साजमी को गिरतार करना है और किसको नहीं करना है इसलिए इस चर्चा की बहुत बड़ी आफशक्ता थी आज सारी कारेवाइश्थ करके इस विशह पर चर्चा होना बहुत लाज़मी पूरे प्रदेश पर में जिस परकार की हत्याएं बलातकार की गटनाएं और ड्रग्स का तो परचलन इस परकार से बढ़ गया जो खुदी मुख्यमंतरी कह रहे हैं कि घटने ड्रग्स से जूड़ी हुई तो यह कोई अची ख़बर है क्या तो ऐसे में आज इस पर चर्चा नहीं देना हलागे मुझे लग रहा था दक्ष्मोदे जी का मन बन रहा था लेकिन सरका अचार के दवाव में मुख्यमंतरी और पार्लीमेंटरी फेर मिनिस्टर बार बार इस बात को इस चर्चा को रोकना चाह रहे तैंड चर्चा कब तक रोके जो परदेश में हालात क्या बन गए हुए इसलिए आमने नियमस्ताश्य के अंतरगत चर्चा मांगी थी चर्चा नहीं मिली आमने वाक उट कि कि